नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम करेंगे Worksheet नंबर 161। ये हमारी हिंदी की कार्यपत्रिका होने वाली है 4 फरवरी 2021 की। इधर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, इधर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। आज की हमारी Worksheet होने वाली है रचनात्मक लेखन पर, यानी आज हम एक कहानी बनाने वाले हैं। चलिए इसको शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। आइए आज हम नीचे दिए गए चित्रों के अनुसार एक कहानी बनाएं। आपकी मदद के लिए कहानी से संबंधित पात्र का नाम, आप अपनी पसंद का नाम भी रख सकते हैं। कुछ शब्द, वाक्यांश और मुहावरे नीचे दिए गए हैं। इन शब्दों, वाक्यांशों और मुहावरों को अपने वाक्य में प्रयोग करके अपनी कल्पना से एक कहानी बनाकर अपनी कॉपी में लिखिए। कहानी में अपने शब्द जोड़ना मत भूलना। अपनी बनाई गई कहानी को एक उपयुक्त नाम भी दीजिए और नीचे दिए गए बॉक्स के अंदर लिखिए। देखिए यहाँ पर वो क्या कह रहा है कि यहाँ पर कुछ चित्र दिए हुए हैं, ठीक है। ये देखिए 1 2 3 4 5 6 चित्र यहाँ पर दिए हुए हैं। अब इन चित्रों को देखकर आपको जो भी लगता है कि क्या कहानी रही होगी वही कहानी आपको बनानी है, ठीक है। और आपको क्या करना है, और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन भी दी है, ठीक है। और क्या बोला है उन्होंने, ये देखिए उन्होंने पात्र बताए यानी कैरेक्टर बताए, कहानी में कौन-कौन आ सकता है। एक मेंढक आ जाएगा, कीट पतंगे आ जाएंगे, मच्छर आ जाएंगे, ठीक है। और कुछ शब्द भी दिए हैं जैसे भूख, खाना, तलाश, छलांग, परेशान, तरकीब, मोमबत्ती, ठीक है। ये कुछ शब्द भी दिए हैं, कुछ वाक्यांश भी दिए हैं, ठीक है, जैसे भूखा मेंढक, खाने की तलाश, ठीक है। तो ये बहुत सारे वाक्यांश हमें दिए हैं और मुहावरे भी दिए हैं, जैसे पेट में चूहे दौड़ाना यानी बहुत तेज भूख लगना, एड़ी चोटी का जोर लगाना यानी बहुत मेहनत करना, और अकल दौड़ाना यानी दिमाग लगाना। तो यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी हमें दे रखी हैं जिनका इस्तेमाल हमें करना है ये कहानी बनाने के लिए, ठीक है। तो कहानी आप अपने हिसाब से ही बनाएंगे, अपनी कल्पना से बनाएंगे। इन शब्दों का, वाक्यांश का, मुहावरों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं और नीचे दिए गए चित्रों के हिसाब से कहानी आपको बनानी है, ठीक है। यहाँ पर आपको कहानी का नाम भी सोचकर लिखना है, ठीक है। आप अपने हिसाब से कोई भी कहानी लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पर उदाहरण के तौर पर एक कहानी बनाई है जिसको आप लिख सकते हैं या उसमें से थोड़ी सी हेल्प ले सकते हैं। आइए देखते हैं क्या कहानी बनाई है। ये देखिए, ये कहानी है, हमने कहानी का नाम दिया है चिंकू की भूख। आइए इसको एक बार पढ़ लेते हैं। एक मेंढक जिसका नाम चिंकू था, एक दिन बहुत जोर से भूख लगने पर परेशान हो गया। वह खाने की तलाश में घर से निकला। भूख के मारे उसके पेट में चूहे दौड़ रहे थे। जैसे ही वह बाहर निकला, उसे मच्छरों और कीट पतंगों का एक झुंड पास ही में उड़ता दिखाई दिया। वह बहुत खुश हुआ और आगे बढ़ा। वह इधर से उधर कूदा, लेकिन उसके हाथ कुछ न आया। एक बार तो उसने जैसे ही छलांग लगाने की कोशिश की, उसका पैर फिसल गया और नीचे पड़े पत्थर से उसका मुंह टकरा गया।
उसने एड़ी चोटी का ज़ोर लगाकर दोबारा प्रयास किया, लेकिन अब भी कुछ प्राप्त नहीं हुआ। तभी उसने पास में एक मोमबत्ती देखी और अकल दौड़ाई। उसने उस मोमबत्ती को जला दिया और एक कोने में रख दिया। थोड़ी देर में सारे मच्छर व कीट पतंगे उस मोमबत्ती के पास आ गए। यह तरकीब लगाकर उसने मच्छरों और कीट पतंगों को अपने जाल में फंसा लिया। चिंकू बहुत खुश हुआ और उन्हें खाने के लिए आगे बढ़ा। उसने अपनी जीभ निकालकर मच्छरों और कीट पतंगों को पकड़कर खाना शुरू कर दिया। इस तरह भरपेट खाना खाकर वह अपने घर वापस चला गया। तो देखिए, बड़ी सिंपल सी और इंटरेस्टिंग सी यहाँ पर हमने कहानी बनाई है। आप चाहे तो यही कहानी लिख सकते हैं, ठीक है, या इसके अलावा कुछ और भी आप अपनी कहानी बना सकते हैं। ये सब आपके ऊपर है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।